कहानी की शुरुआत एक लैब को दिखाते हुए होती है, जहाँ पर एक रोबोट थी, जिसे मदर रोबोट भी कहा जाता है। यहाँ पर हमें बताया जाता है कि पूरी धर्ती से इंसानों का नाव और निशान खत्म हो चुका है। और सिर्फ 36,000 एंब्रियोज यानि फ्रोड ही इस लैब में बचे हैं। इसलिए लैब में इस मदर रोबोट का मिशन इंसानों की नई पॉपलेशन को दुबारा से बसाना था, जिसके लिए मदर रोबोट एक एंब्रियोज को जेस्टेशन चेमबर में रख देती है, जिससे एक हुमन बच्चा धीरे धीरे डिवलप होने लगता है। अब इस आर्टिफिशल गर्ब से 24 घंटे के अंदर बच्चे को बाहर आना था, इसलिए मदर रोबोट 24 घंटे में बेबी के बाहर आने का वेट करने लगती है। और जैसे ही 24 घंटे बाद बच्चा पूरी तरह से डिवलप हो जाता है, तब उसे बाहर निकाला जाता है। ये एक बेबी कल थी, जिसे मदर रोबोट डॉटर नाम देती है। इसके बाद मदर रोबोट उस बच्ची को पालने और उसका ख्यार रखने लगती है। मदर रोबोट इस इंसानी बच्ची को पैदा करके बहुत खुश थी। ऐसे ही समय बीटने के साथ साथ मदर रोबोट के साथ रहते हुए वो बच्ची चलना, हसना, रोना और इधर उधर भागते हुए खेलना ये सब चीज़े सीख रहे थी। मदर रोबोट डॉटर का बहुत ख्यार रखती थी। वो उससे बाते करती, उसे खाना खिलाती और उसे हर रोज कई बुक्स पढ़के भी सुनाती। ऐसे ही बीटने समय के साथ साथ डॉटर अब बड़ी हो रही थी। जिससे हम मदर रोबोट डॉटर को कई विश्यों की जानकारी देने लगती है, कि जैसे ब्रहमान क्या है, हियूमन हिस्ट्री, इंसान कहां से आए और वो कौन थे। ये सब मदर रोबोट डॉटर को बताती है। वो डॉटर को दूसरे एंब्रियोज दिखाती है। वो डॉटर को बताती है कि धरती पर एंवार्मेंट पूरी तरह से खराब हो चुका है, जिसकी वज़ा से धरती पर इंफेक्शन फैल रहा है। और इसलिए मैं तुम्हें इस लैब से बाहर नहीं जाने दे सकती, क्योंकि इससे तुम्हारी जान भी जा सकती है। जब डॉटर थोड़ी और बड़ी हो जाती है तो मदर रोबोट उसे बताती है कि मैंने तुम्हें कैसे पैदा किया था। वो उसे उन मशीनों को भी दिखाती है जिन से उसे पैदा किया गया था। मदर रोबो डॉर्टर को कहती है कि तुम्हें इन सारी मशीनों के बारे में जानना होगा और एक अच्छी मदर बनने के लिए प्रैक्टिस करनी होगी क्योंकि आगे चलके तुम्हें ही आने वाली नई पॉपलिशन को संभालना है। इसी तरह इन दोनों में ऐसी बाते चलती रहती हैं। को ठीक कर देती है। यहाँ पा मदर रोबोट देखती है कि उसने एक पोफेक्ट हुमन बिंग को क्रियेट किया है। डॉर्टर काफी हेल्दी थी और हमेशा दूसरों की मदद करती थी। ऐसे ही समय बीता चाता है। एक दिन डॉर्टर को नीन नहीं आ रही थी। इसलिए वो कुछ वीडियो देखने लगती है। वही मदर रोबोट खुद को रिचार्ज कर रही थी। कि तभी अचानक एक इंसिडेंट होता है। और इलेक्रिक सिटी चली चाती है। डॉर्टर मदर रोबोट को ढूडने जाती है और देखती है मदर रोबोट की पावर भी खत्म हो गई है। इस वज़े से डॉर्टर इलेक्रिक सिटी को ठीक करने के लिए जैसे ही कंट्रोल रूम में जाती है तो वहां वो देखती है कि एक चुहे ने लाइट की तारों को काट दिया है। जिससे लाइट चली कई थी। चुहे को देखकर डॉर्टर काफी ज़दा हैरान और खुश होती है क्योंकि इससे पहले उसने ऐसा कुछ भी नहीं देखा था। वो उसे पकड़कर एक बोतल में बंद करके कटी हुई वायर को ठीक करती है और जब इलेक्रिक्रिक्सिटी आती है तब डॉर्टर उस चुहे को देखने लग जाती है वही मदर रोबोट पूरी तरह रिचार्ज हो जाती है। यहाँ पर डॉर्टर मदर रोबोट को वो चुहा दिखाती है जिसे देखकर मदर रोबोट थोड़ा खबराई हुई कहती है कि इस चुहे के अंदर आने का मतलब है कि एर लॉक में कुछ कड़बड है जिस वजह से बाहर के प्रदूशित हवा हमारी लैब में लीक हो रही ह वो कहती है कि हो सकता है ये चुहा भी इंफैक्टेड हो इतना कहती हुए मदर रोबोट डॉक में सामने ही उस चुहे को चला देती है डॉटर को मदर रोबोट के इस बेहिवियर पर बहुत कुस्सा आता है इसके बात मदर रोबोट उस एरलॉक को डिकंटिमीनेट करती है और इस एरिया को कॉरंचीन कर देती है। कुछ दिन के बाद डॉर्टर का बर्थडे होता है और मदर रोबोट उसे गिफ्ट देती है। जिसके बाद वो एक प्रोटेक्टिंग सूट पहन लेती है कि तभी फिर से उसे कुछ आवाज आती है। और जैसे ही वो उस लैब का फस्ट एयर लॉक खोलती है तो उसे फिर से एक औरत की मदद के चिलाने की आवाज आती है। यहाँ पर डॉटर एक प्रोटेक्टिंग सूट अपने पास रख लेती है और सेकंड हैच खोल देती है और देखती है कि उसके सामने एक खायल औरत है जो जखमी हालत में डॉटर से हल्प मांगती है। क्यों किया? जवाब में डॉटर मदर रोबोट को जूट कहती है कि मुझे बाहर की दुनिया देखनी है इसलिए मैंने दर्वाजा खोल दिया। मदर रोबोट डॉटर को वर्निंग देती है कि तुम्हें बाहर जाना अलाउड नहीं है क्योंकि जहरीली गैस के कारण तुम्हारी जान को खत्रा है। इसके बाद मदर रोबोट डॉटर को पनिश्मेंट के तौर पर एक्जैम के लिए लेकर आती हैं जिसके लिए मदर रोबोट डॉटर को एक्जैम के लिए एक डिवाज देती है और खुद लैब में काम करने चली चाती है। मदर रोबोट ने मुझे बताया था कि इंफेक्शन की वज़े से धरती पर सारे इंसान खत्मा हो चुके हैं। इसलिए डॉटर उस ओरत को देखकर बहुत सदा हैरान होती है। और बाहे पहलाए हुए इंफेक्शन का कोई भी असर उस ओरत पर दिखाए भी नहीं दे रहा लिए वहीं वो औरत लैब में मदर रोबोट को देखकर खबरा चाती है। वो जल्दी से डॉटर को उसकी गन देने को कहती है। अब डरी हुई डॉटर उससे उसकी गन वापस दे देती है। उस ओरत की हरकते देखकर डॉटर और भी जादा खबरा आ कई थी। वहीं मदर मदर रोबोट वापस एक्जैमरों में जाती है और डॉटर को वहाँ ना पाकर उसे ढूटते हुए डॉटर और उस ओरत को एक साथ देख लेती है। तबी मदर रोबोट को देखकर वो औरत मदर के ओपर गोलिया चलाना शुरू करते थी है। जिनके बाद मदर रोबोट पर कोई भी असर नहीं होता। मदर रोबोट उसे पकड़ कर काफी टॉर्चर करने लगती है। लेकिन ये देखकर डॉटर मदर रोबोट को उसे मारने से रोक लेती है। टॉर्चर की वज़ा से उस ओरत को काफी चोट पहुची थी। इसलिए डॉटर मदर को उसकी इंजेक्शन लेने से मना करतेती है। जिससे मदर रोबोट वहां से जाने लगती है। तभी डॉटर मदर रोबोट से पूछती है कि आपने मुझे जूट क्यों बोला कि बाहरी दुनिया में इंसान खत्म हो चुके हैं। मदर उसे बताती है कि मुझे भी कुछ समझ में न मदर उस ओरत को अंदर आने देने के लिए मदर रोबोट से माफी मागती है जिस पर मदर उसे माफ करतेती है। लेकिन इसके बाद डॉटर मदर से कहती है कि उस ओरत की हालत और भी ज्यादा खराब होती जा रही है। जिसके बाद वो दोनों उस ओरत के पास जाते हैं। उ इसके बाद वो दूनों एक दूसरे से बाते करने लगते हैं, वहीं उनकी सारी बातें मदर रोबोट सुन रही थी। पिक्चर्स तुम्हें दिखाई दे रही हैं, ये सभी सर्वाइवर्स हैं, और वो सभी एक साथ ही रहते हैं, और इन रोबोट से बचते फिर रहे हैं, क्योंकि जैसे ही कोई रोबोट इनसान को देखता है, तो उसे तुरंत मार देता है, वो और अरट डॉटर को मदर रोबो डॉटर का साइकोलोजी, फिजिकल और मैडिकल टेस्ट लेती है, जिसमें डॉटर काफी अच्छा स्कोर करती है, इसके लिए मदर रोबोट उसे रिवार्ट देने के लिए एंब्रियोज रूम में ले चाती है, और उसे कहती है कि इन एंब्रियोज में से किसी एक एंब्र रखी हुई थी। यहाँ पर डॉटर को पता चलता है कि मदर रोबोट उससे छूट पूर रही है। रोबोट ने उसका ख्याल रखा उसके लिए इंसानों की कोई फैल्यू ही नहीं है। मदर रोबोट को उनकी सारी बातों का पता चल गया था। अगले दिन जब डॉटर बाहर जाने से पहले खाने पीने और जरूरी सामान को एकटा कर रही होती है। तब ही मदर रोबोट उससे पूछती है कि ये तुम क्या कर रही हो। जिस पर डॉटर मदर रोबोट से छूट बोलती है कि वो सारी चीजों को अपने भाई के साथ टाइम स्पेंट करने के लिए एकटा कर रही है। लेकिन मदर रोबोट डॉटर को किचिन में ले चाती है और उसे अगले खाने के फर्मूला को मिक्स करना सिखाने लगती है। कर अपने वेपन से मदर रोबोट पर अटैक करती है पर मदर रोबोट को उससे कुछ भी नहीं होता और वो उसे मार नहीं वाली थी कि तभी डॉटर फायर अलाम को अक्टिवेट कर देती है जिससे मदर रोबोट डिस्ट्रेक्ट हो गई थी और वो उस औरत को छोड़ कर फा अब वो औरट डॉर्टर के साथ बाहर निकल जाती है, बाहर की दुनिया पूरी तरह से बरबाद हो चुकी थी, वहां इंसान, पेड़ पौधे और जानवरों का नाम और निशान नहीं था, यहां तक की जमीन भी पूरी तरह से बंजर हो चुकी थी, किसी तरह डॉर्टर और वो औरट वहां से भाग जाते हैं, भागत हुए डॉर्टर देखती है कि कुछ रोबोट्स वापस से दुनिया को बहतर बनाने की कुशिश कर रहे हैं, कुछ टायम बाद वो औरट डॉर्टर को लेकर एक कंटीनर पर पहुशती है, जहां डॉर्टर पहली बार ओशन को दे लिनिया में कोई भी सर्वाइवर नहीं बचा है, और वो दोनों ही आखरी दो इनसान है, ये बास सुनका डॉर्टर काफी हैरान परिशान हो जाती है, और रूने लगती है और कहती है कि तुमने मुझसे कितना बड़ा जूट बोला, तब ही वो उस औरत से कहती है कि मुझे अपने भाई को बचाना है, और वो वापस लैब की तरफ जाने लगती है, जब वो लैब तक पहुँच जाती है, तो वो देखती है कि लैब के आगे बहुत सारे रोबोट्स खड़े होकर लैब को सिक्योर कर रहे हैं, वो रोबोट्स डॉटर को स्कैन करके उसे लैब के अ दॉटर को सारी सचाई बताने लगती है कि मैं एक आर्टिफिशल इंटेलिजेंस रोबोट हूँ, और मैं ही बाहर की दुनिया के सारे रोबोट्स को कंट्रोल करती हूँ, और धर्ती के सभी इंसानों को खत्म करने का प्लैन मेरा ही था, फिर मदर रोबोट्स डॉटर से कह तो एक दूसरे से लड़कर खत्म होंगे ही, साथ ही साथ वो इस प्लैनेट को भी परबात कर देंगे, इसलिए मैंने इंसानों को खत्म करने का प्लैन बनाया, जिसके बाद रोबोट्स ने इंसानों का खात्मा कर दिया, वो बताती है कि लेकिन मैं इंसानों को सेकंड चां को मारने का कारण पूछती है जिस पर मदर रोबोर्ट उसे कहती है कि तुमने इस बच्ची को बहुत टाइट पकड़ाए तब ही डॉटर वहां से भागने लगती है मदर रोबोर्ट उसके पीछ जाती है और डोर में फस जाती है इस बीच डॉटर को एक गन मिलती है वहीं पहुँषती है तो डॉटर उसकी तरफ गन पोइंट कर देती है मदर रोबोर्ट उसे दो अप्शन देती है कि या तो तुम मेरे साथ रहकर अपने भाई का ध्यान रखो या फिर मुझे मार दो मदर रोबोर्ट उसे बताती है कि असल में मुझे एक ऐसे लीटर की तलाश जिसका दिमाग एकदम सुपरकंप्यूटर जैसा हो। और इसलिए मैंने तुम से पहले जो तीन बच्चे पैदा करके बड़े किये थे, उनमें तुम्हारी जैसी क्वालिटीज नहीं थी, जिस वज़े से मैंने उन्हें मार डाला था। वो डॉटर को बताती है कि अब मुझ अपने भाई को बचाने के लिए वापस आती हो या नहीं, वो कहती है कि मेरा मिशन यहाँ पर पूरा हो चुका है और अब तुम सब की लीडर हो। मदर रोबोर्ट डॉटर से कहती है कि अब तुम चाहें तो मुझे मार सकती हो, जिसके बाद डॉटर उसे शूट कर देती ह अब डॉटर ही उन सारे बचे हुए अम्परियोस के लिए मदर थी और उसे ही सारे अम्परियोस को डेवलप करने के बाद उन सारे हुमन्स को लीड करना था। वहीं एक रोबोर्ट उस और पास बहुचकर उसे कहता है कि अब उसका परपस पूरा हो चुका है, जिसके चलता है दोस्तों कि वह औरत इसलिए जिन्दा थी क्योंकि मदर रोबोट ने उसे इस टास के लिए चुना था। दोस्तों हमारे फॉक्स एक्स्प्लेइनर हिंदी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।